आज की वीडियो में बात करेंगे dermikem OC Cream के बारे में। Dermikem OC Cream क्या है और इसका कंपोजिशन क्या है, इसका यूज़ क्या है और इसके साइड इफ़ेक्ट क्या है और ये कैसे काम करता है, इसका मैकेनिज्म क्या है, इसके बारे में डिटेल में देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि Dermikem OC Cream क्या है और इसका इस्तेमाल क्या है, कहाँ कहाँ इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो Dermikem OC एक क्रीम है जो skin infection के लिए इस्तेमाल करते हैं। स्किन में कहीं भी इन्फेक्शन हो जाए उस वहाँ पे ये क्रीम इस्तेमाल करते हैं। अब देखते हैं कि इसको कहाँ कहाँ किस किस कंडीशन में इसको यूज़ करेंगे। तो ये क्रीम का इस्तेमाल आप अगर जो है कहीं पे जल जाए उसकी वजह से जो बैक्टीरिया होने लगता है वहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा कहीं पे आपको खुजली हो रहा है स्किन पे, वहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा कहीं पे आपको सूजन हो गया स्किन पे, वहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर स्किन में रैशेस आ जाए या redness आ जाए, ये सब कंडीशन में इसको ले अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी स्किन पे कहीं पे जख्म निकल जाए, उसमें जो बैक्टीरिया आ जाता है तो उसको बैक्टीरिया को ये मार देगा, क्रीम अप्लाई करेंगे तो बैक्टीरिया उसका ख़त्म हो जाएगा। तो ये सब कंडीशन में आप ये क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्रीम का इस्तेमाल आपको नाक में, आँख में या मुंह में ये सब जगह पे नहीं करना है। इसके अलावा आप प्राइवेट पार्ट में ये क्रीम का इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसके अलावा वजाइना ये सब में इस ये क्रीम का इस्तेमाल नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? इसका रीज़न ये है कि क्योंकि ये एक स्टेरॉइड बेस्ड क्रीम है। स्टेरॉइड बेस्ड क्रीम क्या करता है, जो स्किन रहता है, स्किन जहाँ पे इसको अप्लाई करते हैं वो स्किन को पतला करने लगता है और जो प्राइवेट पार्ट पे जो स्किन रहता है वो ऑलरेडी पतला रहता है और वो ज़्यादा पतला हो जाएगा, इसलिए ये क्रीम को आप प्राइवेट पार्ट पे इस्तेमाल नहीं कर सकते। देखते हैं कि इसमें कंपोजिशन क्या है, इसमें कौन कौन सा सॉल्ट फॉर्मेशन है या केमिकल क्या है, इसके बारे में देखते हैं। तो इसमें चार तरह का कंपोजिशन रहता है, चार केमिकल से ये मिलके बना हुआ है, जिसमें से terbinafine है, clobetasol है, ofloxacin है और ornidazole है। ये चार तरह का कंपोजिशन है, इसे ये मिलके क्रीम बना है। अब देखते हैं कि ये चारों का काम क्या रहता है। तो जो terbinafine है वो एंटी फंगल है। अगर जो आपकी स्किन पे कहीं भी फंगल का इन्फेक्शन हो जाए, खुजली वगैरह हो रहा है, तो उसके लिए terbinafine है, उसको आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जो clobetasol है, clobetasol एक कॉर्टिकोस्टेरॉइड है, एक स्टेरॉइड बेस्ड क्रीम है। Clobetasol का काम क्या रहता है, स्किन पे आपके कहीं पे redness आ जाए, सूजन आ जाए या itching हो रहा है, ये कंडीशन में आप clobetasol को ले सकते हैं, ये सबको ख़त्म कर देगा। इसके अलावा इसमें ofloxacin है और ornidazole है, ये दोनों एंटीबायोटिक है। एंटीबायोटिक का मतलब अगर जो कहीं पे स्किन पे बैक्टीरिया का इन्फेक्शन आ जाए वहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं, या कहीं पे जल जाए या कट जाए या कहीं पे कुछ भी हो जाए, स्किन पे कोई बैक्टीरिया का इन्फेक्शन कोई कारण हो जाए तो वहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। देखते हैं कि ये क्रीम बिना डॉक्टर के कंसल्ट का, बिना सलाह का आप ले सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं। तो इससे पहले अगर जो आपने कोई भी कॉर्टिकोस्टेरॉइड का cream, steroid based cream apply कर चुके हैं तो उस कंडीशन में आप अप्लाई कर लेंगे तो कोई बात नहीं। लेकिन अभी तक आपने कोई कॉर्टिकोस्टेरॉइड का क्रीम अप्लाई नहीं किए तो आप अप्लाई करेंगे तो आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा, क्योंकि एक बार जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड का क्रीम आप अप्लाई कर देंगे तो आपका बॉडी उसका रेजिस्टेंस हो जाता है।
इनके अगर जब आप ये अप्लाई करेंगे ऐसे क्रीम तो आपका बॉडी ये रेजिस्टेंस हो जाएगा। इसके बाद कोई मेडिसिन लेंगे तो उसका जल्दी असर नहीं करेगा, क्योंकि स्टेरॉइड बेस्ड क्रीम बहुत सारे लगा लेते हैं, इसकी वजह से ऐसा होता है। तो नहीं अप्लाई करेंगे तो वो बेटर रहेगा ज़्यादा। देखते हैं कि इसके कॉमन साइड इफेक्ट क्या है, क्या क्या इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो इसमें अगर जब आप अप्लाई करेंगे तो जहाँ पे अप्लाई करेंगे वहाँ पे आपको बर्निंग जैसा लगेगा, बर्निंग सेंसेशन होगा। इसके अलावा itching प्रॉब्लम हो सकता है, थोड़ा सा itching होगा। इसके अलावा redness आ सकता है। और जो सबसे मेन साइड इफेक्ट है इसका, स्किन आपका पतला हो सकता है, स्किन थिन हो सकता है। इसके लिए ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड क्रीम बिना डॉक्टर के कंसल्ट का आपको जल्दी यूज़ नहीं करना है। अगर ये यूज़ कर भी रहे तो आपको लिमिटेड यूज़ करना है, कंटिन्यू इसको ज़्यादा दिन तक यूज़ नहीं करना है।